Hey everyone, welcome to my channel, I am Rupa. So देखो कितने सारे पार्सल के डब्बे मेरे पास जमा हो गए हैं और भी बहुत सारे पड़े हुए हैं। तो चलो इनसे आज कुछ ऐसा बनाते हैं जिनका हम यूज़ बहुत अच्छे से अपने घर में कर सकते हैं। बहुत ही ईजी टू मेक है, बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला आप लोगों को उनको बनाने में। और बनाने के बाद आप लोगों को लगेगा ना कि यार कितने अच्छे से हम इनका यूज़ भी कर पा रहे हैं। सो चलो फर्स्ट DIY स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट DIY के लिए मैंने ना इस टाइप का कार्डबोर्ड लिया, थोड़ा सा पतला वाला आता है ना, वो वाला कार्डबोर्ड लिया है। एंड पेंसिल से मैंने मार्क बना लिया है, दो डॉट्स बना लिए थे, बीच में लाइन खींच लिया है। एंड नाइफ़ की हेल्प से ना मैंने uh, दो पार्ट कर लिए हैं इस कार्डबोर्ड के। आपके पास कटर है तो आप कटर का यूज़ करना, क्योंकि नाइफ़ से थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ता है। और यहाँ पे मैंने इस तरीके से दो पार्ट कर लिया था, मैं यहाँ पे एक का ही यूज़ कर रही हूँ अभी। और यहाँ पे पीछे की तरफ ना मैंने टेप लगा दिया है ताकि थोड़ा सा ये स्ट्रॉन्ग हो पाए, क्योंकि थोड़ा सा ना पार्ट इसका खुला हुआ था नीचे की तरफ से, तो मैंने इस तरीके से टेप लगा दिया था। देन एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा लेकर के मैंने उसके अंदर ग्लू गन की हेल्प से उसको चिपका दिया है ताकि थोड़ा सा बेस जो है ना वो प्लेन हो सके। मेरे पास ना ये एक बहुत ही प्यारा प्रिंट में वॉलपेपर है जो मैंने मंगाया था मीशो से ही, रिसेंटली ही मैंने परचेज़ किया है। एंड बहुत ही प्यारा इसका प्रिंट है, आप देख सकते हो। एंड इसको मैं वॉलपेपर की हेल्प से ना पूरे अच्छे से कवर कर दूंगी। आप इसका जगह पे गिफ्ट रैपिंग पेपर ले सकते हो, आ, कोई सा भी पेपर ले सकते हो, आ, और इसको अच्छे तरीके से मैं यहाँ पे रैप कर दे रही हूँ। और अंदर की तरफ मैंने वाइट पेपर लगाया है, जो कि हमारा वॉलपेपर का जो वेस्ट पार्ट बच जाता है ना, उसका ही मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। देन यहाँ पे मेरा एक बहुत ही बढ़िया सा organiser बन के रेडी हो गया है। इसमें आप अपने टीवी के रिमोट्स रख सकते हो, ड्राइंग रूम में यूज़ कर सकते हो। मैंने इसको बनाया है अपने बुक्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए। मेरे पास ना बहुत छोटे छोटे डायरीज़ हैं, नोटबुक्स हैं, उनको रखने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट होगा। स्पेशली मैंने उनके लिए ही इसको बनाया है, क्योंकि उनको ऑर्गेनाइज़ करके रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पे देखो ये कितना अच्छा लग रहा है ना, छोटू सा। अगर बड़े साइज़ का कार्डबोर्ड होगा तो आप आराम से इनको बना सकते हो, बहुत कम टाइम में बन जाते हैं। आप अपने बुक को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए इस टाइप के organiser बना सकते हो। ज़ीरो कॉस्ट में आपके पास एक बहुत ही बढ़िया सा organiser बन के रेडी हो जाता है। और देखो कितने परफेक्टली इसमें फिट हो गए हैं और आराम से इसको आप कहीं पे भी रख सकते हो। और जो मेरा जो स्पेस बच गया है ना, वहाँ पे मैं अपने बेटू के जो भी बुक्स हैं उनको यहाँ पे मैं रख दूँगी और ये इनको एक सपोर्ट मिल जाएगा, तो ये बुक वगैरह भी सेट रहेंगे, अपने जगह से हिलेंगे नहीं। और ये ना एक स्पेस सेविंग आइडिया भी हो सकता है। देखो मेरा कितना सारा स्पेस यहाँ पे सेव हो गया है, कुछ और बुक्स भी यहाँ पे मेरे आ जाएंगे।
नेक्स्ट DIY के लिए मैंने यहाँ पे लिया अपने बेटू का एक टॉय, मतलब उसका एक ड्रम था जो ख़राब हो चुका था और उसका कार्डबोर्ड इस तरीके से निकल गया था। बच्चों के हाथ में ना आजकल जल्दी कुछ टिकता नहीं है, वो ख़राब कर देते हैं चीज़ें। तो यहाँ पे मैंने सोचा इसको मैं यूज़ कर सकती हूँ, तो मैंने रखा हुआ था इसको बहुत टाइम से, तो आज फाइनली इसका मैं अच्छे तरीके से यूज़ करने वाली हूँ। मेरे पास दो पोस्टल कलर थे तो उनका ही मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। तो पहले मैंने रेड करने का सोचा था, बट मुझे लगा ऑरेंज ज़्यादा सुंदर लगेगा, तो ऑरेंज उसके ऊपर मैंने डबल कोटिंग करी है, क्योंकि एक कोट में रेड अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने ऊपर से इसमें ऑरेंज किया है एंड उसके बाद बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था ये। तो देखिए कितना सिंपल सा ये कार्डबोर्ड था, कलर बस कर देने से इसका लुक जो है ना पूरा चेंज हो गया है। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि एक्चुअल में ये बना क्या है। तो ये मैंने बनाया है डेकोर आइटम के लिए। तो यहाँ पे मैंने उसको हैंग करने के लिए यहाँ पे लिया है जिनका नेल, जो कि बिना दीवार को ख़राब किए हुए आराम से आप अपने से ही इसको आप फिक्स कर सकते हो वॉल पे इस तरीके से। एंड इसको मैंने यहाँ पे सिंपली हैंग कर दिया है और कुछ भी नहीं किया है। मेरा ये दीवार जो है ना वो प्लेन था, यहाँ पे कुछ भी नहीं था, तो मैंने सोचा यहाँ पे ही करते हैं इसको। और एक छोटा सा प्लांट, आर्टिफिशियल प्लांट मैंने यहाँ पे रख दिया है और इसका लुक आप देखो, ये एक डेकोर पीस बन के रेडी हो गया है बहुत ही सिंपली। आ, तो बच्चों के टॉय से भी हम कुछ कुछ क्रिएटिविटी कर सकते हैं, है ना। थर्ड DIY के लिए मैंने यहाँ पे लिया है शू बॉक्सेस। शू बॉक्सेस का यूज़ करूँगी मैं यहाँ पे, क्योंकि इनकी क्वालिटी ना काफ़ी अच्छी होती है कार्डबोर्ड की, स्ट्रॉन्ग होती है क्वालिटी। तो यहाँ पे मैंने इनका यूज़ किया है। ऊपर का पार्ट मैं इस तरीके से कट करके हटा दे रही हूँ और नीचे का पार्ट ही हम बस यूज़ करेंगे। इनका भी यूज़ होगा आगे जा करके, वेस्ट में तो नहीं जाने दूँगी। तो यहाँ पे साइड कर लिया है मैंने इसको कट करके। और दूसरा वाला पीस में ना मुझे थोड़ा सा लग रहा था कि यहाँ पे थोड़ा सा इसको स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है, थोड़ी सी स्ट्रेंथ देने की ज़रूरत है। तो साइड में उसी कार्डबोर्ड का पीस मैंने इस तरीके से कट कर लिया था दो, और साइड में मैंने ग्लूगन की हेल्प से इनको चिपका लिया था। जहाँ पे भी आपको लगता है ना कि हाँ थोड़ी सी स्ट्रेंथ की ज़रूरत है, तो आप इस तरीके से कार्डबोर्ड को डबल कर सकते हो। इससे क्या होगा ना, आप इस टाइप के DIY organiser को लंबे टाइम तक यूज़ कर पाते हो। और यहाँ पे मैंने सेम वॉलपेपर का यूज़ किया है। सिंपली कुछ भी नहीं करना है आपको, अच्छे से इन organiser जो आपने कटिंग करके बनाया है ना उसको अच्छे तरीके से कवर कर देना है इस वॉलपेपर से। आराम से स्टिक हो जाएंगे। आप यहाँ पे आ, कोई पेपर ले सकते हो, क्राफ्ट पेपर भी ले सकते हो, कोई कपड़ा है आपके पास जो आप यूज़ नहीं करते हो उनका भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। मैंने पहले बनाया हुआ है कपड़ा के साथ इस टाइप के organiser, वो भी काफ़ी अच्छे होते हैं। आप ग्लू गन की हेल्प से आराम से कपड़ों को चिपका सकते हो कार्डबोर्ड में और अच्छे लगते हैं देखने में। अगर प्रिंट अच्छा है तो काफ़ी बढ़िया लगता है। और इस टाइप से आज मैंने वॉलपेपर का यूज़ किया और ये वॉलपेपर ना मुझे बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और आप देखो ये कितना बढ़िया एक सिंपल सा एक organiser बन के रेडी हो गया है। क्लोजेट organiser मैंने यहाँ पे बनाया है और एक नहीं भाई मैंने तीन तीन बना लिया है, देखो आप लोग। तो ये अगर आप परचेज़ करने के लिए जाते हो ना तो आपको 400 में थ्री पीसेस के मिलेंगे या फिर उससे ज़्यादा भी। मीशो में आपको 410 रुपीज़ या फिर 450 तक आपको इस टाइप के organiser मिल जाते हैं थ्री डिफरेंट साइजेस में। और यहाँ पे आप इनको तीन तरीके से यूज़ कर सकते हो, डाइनिंग टेबल पे रख सकते हो, बच्चों के टॉयज़ रखने के लिए यूज़ कर सकते हो एंड क्लोजेट organiser की तरह यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऐसे organiser बनाए हैं जिनका मैं यूज़ अच्छे से कर सकती हूँ और इस टाइप के organiser आप बना के कहीं पे भी रख सकते हो, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आप लोगों ने इनको घर पे बनाया है। आपके पैसे भी बच जाएंगे, आपके जो वेस्ट कार्डबोर्ड है उनका भी आप अच्छे तरीके से यूज़ कर पाते हो। और इनको बनाने में मुझे ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा लगा था और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हो। क्या आप भी इस तरीके से अपने स्टॉल को हैंग करके रखते हो, अपने स्कार्फ को हैंग करके रखते हो जैसे मैंने यहाँ पे रखा है? और ना पीछे वाले स्टॉल ना कभी यूज़ ही नहीं हो पाते हैं, जो हमारे सामने होते हैं, हमारे आँख के सामने वही यूज़ कर पाते हैं हम। तो यहाँ पे आज मैं ऐसा organiser आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना जिसकी हेल्प से आप अपने स्टॉल को ईजी इजीली यहाँ पे हैंग भी कर सकते हो और बहुत ही आराम से निकाल करके यूज़ भी कर सकते हो और सारे ही यूज़ आपके आराम से हो पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक हैंगर लिया है और यहाँ पे मैंने अपने गोल्डन कलर के मेटल के बैंगल्स लिए हैं। मेटल वाला मैंने बैंगल इसलिए लिया है ताकि अगर ये गिरे भी ना तो टूटे ना। आप कोई सा भी बैंगल ले सकते हो बट कांच के होंगे तो अगर गिर जाते तो वो टूट जाएंगे, फिर आपकी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने आ, मेटल के लिए हैं बैंगल्स और धागा लिया है, कोई सा भी आप धागा ले सकते हो। मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर की धागा ली है, पतली वाली ही ली है, उसको डबल कर लिया है और सारे को मैंने इस तरीके से बांध दिया है नोट बना करके। तीन चार बार आप अच्छे से कस के उनको बांध दो ताकि वो आ, नहीं खुले जल्दी। और बीच बीच में आ, इनको फिक्स करने के लिए आप सेलो टेप की हेल्प ले सकते हो। तो मैंने इस तरीके से सेलो टेप से इनको अच्छे से आ, सेट कर दिया है ताकि ये हिले डुले नहीं, अपने जगह से एकदम फिक्स रहें। सो, ये वाला भी जो organiser मैं बना रही हूँ ना, ये भी बहुत जल्दी बन जाता है। बस मुझे इसको बनाने में लगे थे 10 से 15 मिनट और देखो ये कितने अच्छे से फिक्स हो गया है, बिल्कुल अपनी जगह से ये नहीं हिल डुल रहे हैं। तो चलो इनको ऑर्गेनाइज करके दिखाती हूँ आप लोगों को कि कैसे इनको हम use कर सकते हैं। आप इनमें ना कोई भी चीज़ें हैंग कर सकते हो। मैंने यहाँ पे अपने स्टॉल के लिए ही इसको स्पेशली बनाया है, तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से इसको हैंग कर दिया है। एंड जो बैंगल्स है उसमें हम अपने स्टॉल को इस तरीके से हम हैंग कर सकते हैं। फोल्ड आप डबल फोल्ड कर लो, सिंगल फोल्ड कर लो, आ, कितना भी फोल्ड आप कर लो एंड इस तरीके से आप इनको हैंग कर सकते हो। और बहुत ही ईजी होगा इनको use करना, आपके नज़र के सामने होंगे चीज़ें तो आप अच्छे से इनको use कर सकते हो एंड ईजीली आप इनको फिर वापस से रख भी सकते हो। तो कैसा लगा ये आइडिया ज़रूर बताइएगा और आज का सबसे अच्छा आइडिया आप लोगों को कौन सा लगा ज़रूर बताइएगा मुझे। So friends that's all for today. ज़रूर से subscribe कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, बहुत मोटिवेशन मिलता है। आपको वीडियो पसंद आती है फिर भी आप लोग लाइक नहीं करते, प्लीज़ लाइक करना गाइस। सो जल्दी मिलती हूँ एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।